जैसी करनी वैसी भरनी। दुनिया को आतंकवाद की आग में जलाने वाला pakistan आज खुद जल रहा है। एक देश के जलने की वजह है उसका पूर्व प्रधानमंत्री, जिस पर कई मामले दर्ज हैं और अब उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। कानूनी शिकंजे में इमरान क्या फंसे, उनके समर्थकों ने पाक को आग के हवाले कर दिया। चलिए पूरा मामला विस्तार से बताते हैं कि आखिर कौन है इस आगजनी के पीछे। नमस्कार, Aaj Ki Khabar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। pakistan के पूर्व प्रधानमंत्री imran Khan को मंगलवार 9 मई को इस्लामाबाद के हाई कोर्ट से अर्धसैनिक बलों ने उस समय गिरफ्तार कर लिया जब वो भ्रष्टाचार के एक मामले में सुनवाई के लिए इस्लामाबाद उच्च न्यायालय में मौजूद थे, जिसके बाद से देश में तनाव जैसा माहौल हो गया। Imran Khan एक नहीं बल्कि राजद्रोह, आतंकवाद और हिंसा भड़काने जैसे कई संगीन आरोप लगे हैं। इमरान लाहौर से इस्लामाबाद कोर्ट में पेश होने आए थे। इमरान जब अदालत में बायोमेट्रिक प्रक्रिया कर रहे थे तभी सेना के जवानों ने कोर्ट की खिड़की को तोड़ा और वकीलों, सुरक्षा कर्मचारियों की पिटाई करने के बाद खान को गिरफ्तार कर लिया। pakistan के गृह मंत्री राणा सनाउल्लाह के अनुसार पूर्व प्रधानमंत्री को अल कादिर ट्रस्ट केस में गिरफ्तार किया गया है, जिसके बाद pakistan में शांति भंग हो गई। इमरान की गिरफ्तारी से उनके समर्थक नाराज हो गए और कई प्रमुख शहरों में हिंसक प्रदर्शन तेज हो गया। Imran Khan की गिरफ्तारी के बाद राजधानी इस्लामाबाद में धारा 144 लागू कर दी गई है। Twitter सहित सभी सोशल मीडिया पर रोक लगा दी गई है, साथ ही इंटरनेट सेवा भी बंद कर दी गई है। इसके अलावा बुधवार को 10 मई को स्कूलों को भी बंद कर दिया गया। हालांकि पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक देश की राजधानी इस्लामाबाद में हिंसा की अभी तक कोई घटना नहीं हुई है। खान की गिरफ्तारी के बाद रावलपिंडी में सेना मुख्यालय और लाहौर में कोर कमांडर के आवास पर धावा बोलने वाले उनके समर्थकों द्वारा पूरे pakistan में बड़े पैमाने पर विरोध प्रदर्शन किया गया। Imran Khan की गिरफ्तारी की खबर फैलते ही pakistan के कई शहरों में बड़े पैमाने पर विरोध प्रदर्शन शुरू हो गया। कई जगह पर प्रदर्शनकारी हिंसक हो गए और पुलिस वाहनों को आग के हवाले कर दिया और सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान भी पहुंचाया। बलूचिस्तान प्रांत की राजधानी क्वेटा में प्रदर्शनकारियों और सेना के बीच हुई झड़पों में एक व्यक्ति के मारे जाने की सूचना है। इसके अलावा पूरे pakistan में अब तक 15 लोगों के मरने की खबर है। आपको बता दें, पूर्व प्रधानमंत्री खान का मामला रियल एस्टेट कारोबारी से जुड़ा हुआ है, जिसमें दोनों के बीच हुए समझौते के बीच देश के राजकोष को कई करोड़ों का नुकसान भी हुआ था। तो वहीं pakistan के गृह मंत्री राणा सनाउल्लाह ने संकेत दिया है कि खान की गिरफ्तारी के बाद उनकी पत्नी बुशरा बीबी को भी गिरफ्तार किया जा सकता है। जहां pakistan के पास रोटी, बिजली, पानी, महंगाई जैसे कई मुद्दे हैं, पर इन सब समस्याओं के बीच पाक जल रहा है और कानून व्यवस्था की धज्जियां उड़ रही हैं।
अब ये आग पाक के भविष्य पर कैसा असर डालती है, पाक सरकार इस आग को कैसे काबू करेगी, ये तो वक्त ही बताएगा। फिलहाल आप देखते रहिए Aaj Ki Khabar.